पर हब दुनों की बाद है एक चंडल की तालाब में दो मठलियां और इसमें हज साथ रहा करते थे मठलियों को अपनी बुद्धी पर बड़ा धमंद था तो इसमें अपनी बुद्धी पर अपनी धमंद नहीं करता था फिर भी तीनों आपस में बहुत अच्छे दो थे तीनों इक चंडलाब में एक साथ खूमा करते और हमेशा बड़ात रहते तीनों साथ में इतर लगते एक सर्थ नदी के किनारे एक मठलियों आजा रहा था उसमें देखा कि चालाब मठलियों से भरा हुआ है मठलियों ने कहा में बकल सुबह यहां होँगा और बहुत सारी मठलियों पकड़ कर ले जाओंगा में अच्छे में मठलियों के उनारी बाते ले थे तीनों आजाब में मौझूद नदी कि जान बचाने के लिए अपनी दोड़ों के बात गया में मठलियों के मठलियों के उनारी बात बताई एक मठलियों ने कहा उन्हें अपनी जान बचाने के लिए कुछ करना चाहिए में मठलियों के लिए हम मठलियों के लिए में अपनी पूलबचों की जगा छोड़का नहीं चाहिते है दोनों ने फिर कहा हम इतने की प्रूरत नहीं है हमारी पाक इISTनली बोगई है कि हम अपना बचाओ कर सकती है में अपने कहा मोझे पाक में में मौझूद एक तालाब के बारे में पता है जो इसी तालाब से जोड़ा है उसने तालाब के अन्युत जीवों मुझे भी तालाब में चितने की जगा नालू है इस पर मेंधक ने कहा मच्छिवारे के पास बड़ा जाल है तुम उनसे नहीं बच्छते हो लेकिन मच्छियों को अपनी पुद्धी पर बहुत गुमान था उन्होंने मेंधक की एक नसरी लेकिन मेंधक उसी रात अपने साथियों के साथ दूसरे तालाब में चला गया उन्हों मच्छियोंने मेंधक का मर्णा कुणाया उन्होंने मच्छिवारे के पास बड़ा जाल था उसने तालाब में जाल जाला तालाब के सभी जीव अपने जाल बचाने के लिए भाग में लगे लेकिन मच्छिवारे के पास बड़ा जाल था जिस तालाब कोई पे बच्छगर नहीं जाल था जाल में बहुत सारे मच्छियां फक्री गई उन्हों मच्छियोंने थी अपनी जाल बचाने की बहुत कोशिश गी लेकिन उन्हें भी मच्छवारे में पजर ही लिया जब उन्हें तालाब से बाहर लाया गया तब तक दोनों की मौत हो चुकी थी दोनों मच्छियों का आकार सबसी बढ़ा था इसलिए मच्छवारे में उन्हें अलग रखा था उन्होंने बाग्ची मचलियों को एक टोकरी में डाला जब दिन दोनों मचलियों को गंड़ी पर उठा कर चला जा रहा था जब रहा दूसरे तालाग के सामने पहुंचा तो मेनध की नजर उन दोनों पर परी उसे अपने नित्रों के यहा हालत देख बहुत दुख हुआ उसने अपने साथी से कहा काश इन दोनोंने मेरी बात मांग ली होती तो आज इस बिन्ता होती तो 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 इस कहाने से हमने यह समझाता है कि तभी भी अपने पुत्री पर धमंड नहीं करना चाहिए एक दिन यही धमंड जान देवा सापित हो सकता है